प्रिय दर्शकों, तीन महत्वपूर्ण बातें। अगर आप अकेले स्टॉक में ज्यादा निवेश करेंगे तो हो सकता है नुकसान हो। अगर ट्रेडिंग करते हैं तो 20% से ज्यादा कैपिटल मत निवेश कीजिए और स्टॉक मार्केट में वही पैसा लगाइए जो आपको कम से कम तीन साल तक का होराइजन दे सके। हम यहां पर बात कर रहे हैं Vodafone Idea की और इस स्टॉक में आगे चलकर लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी पहल होने वाली है। सरकार यहां पर मदद करने के लिए तैयार है और अगर सरकार बचाएगी Vodafone Idea को तो हो सकता है दो कदम उठाए सरकार तो ये एक बिलियन यूएस डॉलर की सेविंग करा सकती है Vodafone Idea के लिए। आपको सिंपल सलाह दे रहे हैं शुरू से, एक भी शेयर मत बेचिए। इनफैक्ट जब जब शेयर गिरा है हमने आपको कहा है जितना जितना गिरे उतना उतना उठाओ, इसका इंपैक्ट बहुत आगे अच्छा होगा। सेव करना है टेलीकॉम सेक्टर को क्योंकि Government ऑफ इंडिया को अपना 5G auction से पैसे बनाने हैं, तो इसलिए Vodafone Idea को बंद नहीं करा सकते हैं। तीन मुख्य पेशकश की गई है जो रिपोर्ट बाय बीएनपी परिबास के अनुसार यहां पर की स्टेप्स लेगी Government और government has the key in its hand. अगर ये Government कदम उठाती है तो उसके चलते हुए Vodafone Idea आराम से सर्वाइव कर सकता है। सबसे पहला है इंटरेस्ट रेट को कम कर सकते हैं। अगर कट द इंटरेस्ट रेट किया जाए तो ये यहां पर बहुत बड़ी सेविंग ला सकता है Vodafone Idea के लिए, क्योंकि उसका डेप्ट का मेजर हिस्सा जो है Government के ड्यूज का है और ड्यूज पे इंटरेस्ट रेट जो चल रहा है वो बहुत हैवी है यहां पर। दूसरी खबर की अगर बात करें तो कैश इन्वेस्टमेंट की बातें चल रही हैं यहां पर। जब से कुमार मंगलम जी और हमारे टेलीकॉम डिपार्टमेंट के अश्विनी जी मिले हैं, उनके अकॉर्डिंगली दोनों के बीच में यह भी एक डिस्कशन हुआ है, कैन Government इन्वेस्ट, और आंसर उसका यहां पर है इन्वेस्ट तो करेगी बट उनको आश्वासन चाहिए कि वोडाफोन आई और IDEA के प्रमोटर भी इसमें निवेश करें। तो अगर वो निवेश करते हैं कंडीशनल बेसिस पर, ये यहां पर Government से बात कर रहे हैं दस हजार करोड़ की निवेश करने के लिए। अगर ये ऐसा होता है तो यहां पर बहुत अच्छा प्रोत्साहन मिलेगा यहां पर Vodafone Idea को। और तीसरी खबर, लाइसेंस फीस का परसेंटेज रिडक्शन कर सकती हैं। अगर ऐसे रिडक्शन करेंगे तो तीन हजार करोड़ एनुअली सेव होगा यहां पर Vodafone Idea का, जो इसकी सीधे सीधे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में इंप्रूव करेगा। Combination of reducing interest, deferred stability, deferred spectrum liability और एजीआर ड्यूज को कम करने पर एक बिलियन एनुअली रिलीफ मिल सकता है Vodafone Idea को। This is as per BNP Paribas report. आप चाहें तो रिपोर्ट की पूरी डिटेल पढ़ सकते हैं। यहां पर हम उसके आगे की बात कर रहे हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज जो है एआरपीयू टू बी इंक्रीज्ड, आगे चलकर एआरपीयू बढ़ेगा। क्यों? देखिए यहां पर अगर हम बात करें तो जो पहले 49 का मिनिमम चार्ज होता था वो अब कैंसिल कर दिया गया है और इसको 89 का मिनिमम चार्ज कर दिया है। तो ये यहां पर चालीस रुपए जो बेस कस्टमर है उसमें बढ़ा दिया गया है। और साथ ही साथ में ये वैल्यू एडेड सर्विस जिसको कहते हैं वो ऑफर करते हैं। आप चाहें तो जी का पैकेज ले लीजिए, आप चाहें तो हॉटस्टार का पैकेज ले लीजिए। तो इस सब के पैकेज मिलते हुए ये आपको वैल्यू एडेड दिखा रहे हैं, जिससे आपको इंक्रीज होगा। Government से रिक्वेस्ट की जा रही है कि बेस फ्लोर रेट डिसाइड किया जाए, जिसके चलते हुए ये हर कंपनी को कम से कम उतना रेट चार्ज करना है, स्पेशली जियो की बात कर रहे हैं। और Airtel is ready to increase the price, Airtel will not shy away, तो ये एक अच्छी पोजीशन होगी। चैनल का फैब रेफरल ध्यान रखिए। हमारे हिसाब से बीएनपी परिबास की रिकमेंडेशन बहुत ही काबिल तारीफ है। ब्याज दर और फीस में कमी करने से Vodafone Idea एक सर्वाइव कर सकता है। हमने इसको शुरू से लॉन्ग टर्म के लिए रिकमेंड किया है और हमारा हिसाब से इसका टारगेट पचास रुपए का है। जिस जिस दोस्तों ने पांच रुपए के नीचे इसको खरीदा है, प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Please consult financial adviser. अब अगर हम बात करें टेक्निकल चार्ट की, तो देखिए आज का इसका भाव देखें, बंद होते होते सात रुपए पच्चीस पैसे में बंद हुआ है, ना ऊपर ना नीचे। और यहां पर एक परफेक्ट डॉजी कैंडल बनी है, कोई भी बॉडी नहीं है इसमें, ऊपर का विक्स है, नीचे का विक्स है, ये एक डॉजी कैंडल कहलाती है। यहां पर मार्केट थोड़ा सा क्लियर डायरेक्शन नहीं देख पा रहा है, बट जैसे जैसे चल रहा है ऊपर की तरफ को तो नए हायर हाइज और हायर लोज बना रहा है, जो कि एक बॉटम आउट की पोजीशन है। स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, यहां चार रुपए साठ पैसे पर हमने अपने पोर्टफोलियो में भी स्टॉक ऐड किए हैं। हर दिन जब गिर रहा था हमने पोर्टफोलियो में ऐड करते रहते। आप हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं, चैनल पर बने रहिएगा दोस्तों। और यहां पर बुलिंजर बैंड का बैंडविड्थ अट्ठाईस के आसपास है और ये अपर हिस्से में है। अगर बैंडविड्थ इंप्रूव होती है और फर्दर तो यहां से क्लियर ब्रेकआउट देगा और सबसे पहला टारगेट ग्यारह रुपए का रहेगा इस स्टॉक का। यहां से जिस दिन भी इसने सात रुपए चालीस पैसे का लेवल क्रॉस करके क्लोजिंग बेसिस पर बंद किया, ये यहां पर टेक्निकल बायर्स आएंगे। आरएसआई का लेवल पचपन है तो काफी अच्छे पोजीशन पर है स्टॉक यहां पर। अगर आप हमारे साथ कोर्स लर्न करना चाहते हैं स्टॉक मार्केट के बारे में, रेगुलर अर्निंग कैसे की जाती है, फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग कैसे की जाती है, पोर्टफोलियो रिव्यू करेंगे, आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। दो हफ्ते आपको ट्रेडिंग हैंड होल्ड करके फ्री में कराई जाएगी। इसके लिए दस हजार रुपए की फीस है। आप चाहें तो हमारे साथ जुड़िए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।